What's up guys, welcome back to our channel Muscle and Nutrition. आज का हमारा टॉपिक है Exercise selection criteria, यानी कि किस क्राइटेरिया के हिसाब से आपको अपने वर्कआउट शेड्यूल में एक्सरसाइजेस को इंक्लूड करना है जिससे कि आपकी इंजरीज के रिस्क कम से कम हो सकें और आपके रिजल्ट्स मैक्सिमाइज हो सकें। गाइस, फर्स्ट पॉइंट है करेक्ट फॉर्म एंड टेक्निक, यानी कि आप जो भी एक्सरसाइज परफॉर्म कर रहे हो उसको आपको करेक्ट फॉर्म एंड टेक्निक से ही परफॉर्म करना है। अगर आपको फॉर्म एंड टेक्निक नहीं पता है किसी भी एक्सरसाइज की तो आप अपने Gym इंस्ट्रक्टर या फिर अपने Gym ट्रेनर से हेल्प ले सकते हो फॉर्म पूछने के लिए, लेकिन गलत फॉर्म एंड टेक्निक से एक्सरसाइज ना करें क्योंकि ऐसा करने की वजह से आपके इंजरीज के चांसेस काफ़ी बढ़ सकते हैं। और सेकंड पॉइंट है गोल स्पेसिफिक एक्सरसाइजेस, यानी कि आप कोई भी एक्सरसाइज परफॉर्म कर रहे हो तो ये ध्यान में रखो कि वो एक्सरसाइज आपके गोल से स्पेसिफिक होनी चाहिए। यानी कि अगर आपको कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस बढ़ानी है तो आप cardiovascular activities for example running, swimming, cycling ये इंक्लूड कर सकते हो। अगर आपको फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ानी है तो आप स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेज इंक्लूड कर सकते हो। अगर आपको स्ट्रेंथ या मसल मास बढ़ाना है तो आप वेट ट्रेनिंग की एक्सरसाइज इंक्लूड कर सकते हो। और अगर आपको मस्कुलर एंड्योरेंस बढ़ानी है तो आप मस्कुलर एंड्योरेंस एक्टिविटीज़ जैसे कि क्रॉस ट्रेनिंग या क्रॉस फिट वर्कआउट्स इंक्लूड कर सकते हो। Third point, compound exercises over isolation exercises, यानी कि आपको कंपाउंड एक्सरसाइजेस को ज़्यादा प्रेफर करना है और आइसोलेशन एक्सरसाइजेस को कम प्रेफर करना है। तो जैसे ही आप वर्कआउट प्लान डिज़ाइन कर रहे हो तो शुरू में फोर या फाइव एक्सरसाइजेस आप कंपाउंड एक्सरसाइज रखो और उसके बाद लास्ट में फोर या फाइव एक्सरसाइजेस आप आइसोलेशन एक्सरसाइजेस रखो। गाइस, नेक्स्ट पॉइंट है आपका फंक्शनल मूवमेंट्स, यानी कि आप जो भी मूवमेंट्स परफॉर्म करते हो डे टू डे एक्टिविटीज़ में, जैसे कि सिटिंग, स्टैंडिंग, पुशिंग, पुलिंग, तो इन टाइप के मूवमेंट्स को आप अपने शेड्यूल में डालो। For example squats, bench press, deadlift, ये सारी फंक्शनल मूवमेंट्स को आप अपने वर्कआउट शेड्यूल में डालो। और नेक्स्ट जो है हमारा पॉइंट वो है रेंज ऑफ मोशन, यानी कि आप कभी भी कोई भी एक्सरसाइज करते हो तो आपको फुल रेंज ऑफ मोशन में वो एक्सरसाइज परफॉर्म करनी है। फुल रेंज ऑफ मोशन यानी कि आपको जो रेपिटेशन है वो फुल होनी चाहिए, कंप्लीट होनी चाहिए, वो पार्शियली हाफ नहीं होनी चाहिए। जब आप किसी भी एक्सरसाइज को फुल रेंज ऑफ मोशन के साथ परफॉर्म करते हो तो उस एक्सरसाइज में आपका जो मसल रिक्रूटमेंट एक्सरसाइजेस का वो काफ़ी ज़्यादा होता है और सारी मसल्स एक्टिवेट हो पाती हैं और आपके जो रिजल्ट्स हैं वो भी काफ़ी मैक्सिमाइज हो पाते हैं। और गाइज जो नेक्स्ट पॉइंट है कंटिन्यूस टेंशन। कंटिन्यूस टेंशन का मतलब है आप जब भी कोई एक्सरसाइज करते हो तो आप किसी पाथवे में उस एक्सरसाइज को परफॉर्म करते हो, तो जिस जिस पाथवे में आप उस एक्सरसाइज को परफॉर्म कर रहे हो हर एक पॉइंट पे आपको मसल के ऊपर कंटिन्यूस टेंशन मिलनी चाहिए। और आपको ये अचीव कैसे करनी है मैं आपको बताता हूँ। आपको जितने भी जितने भी कंपाउंड मूवमेंट्स हैं वो आपको बारबल्स और डंबल से करने हैं हमेशा, और जितने भी आइसोलेशन मूवमेंट्स हैं वो आपको मशीन से या फिर केबल्स के साथ करने हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और please share and subscribe the video if you like the content, and thank you so much for watching the video.